कहावत है की बंदर क्या जाने अद्रक का स्वाद लेकिन इंदौर्जू के बंदर को देख कर इस कहावत को लेकर आपका विचार बदल सकता है इंदौर्जू के फूट जौन में घूंते और यहां के आने वालों के साथ पैट कर खाने पीने का स्वाद लेता है यह बंदर चाय भी पीता है लेकिन बस अद्रक वाली चाय अगर चाय में अद्रक नहीं डाला गया तो चाय फैंक देता है और नराज हो जाता है फूट जॉन के संचालक भी इसके लिए इस पेसल अद्रक वाली चाय बनाते है इस बदल चुकी है चड़िया गर की लेकिन अभी हमारे फूट जोन की स्पेशलिटी यह है कि एक बंदरिया है टीया नाम की वो हमारे फुटोजोन की शोभा बढ़ाती है, कस्टमर्स के साथ खेलती है, बच्चों के साथ खेलती है, उसके स्पेशलिटी यह है कि उसको चाय बहुत पसंद है, और अद्रक वाली चाय बहुत पसंद है, सुबह शाम उसके लिए स्पेशल चाय बनती है, हमारे स्टाफ की चाय बनती है तो उसकी चाय भी इस्पेशली बनती है उसको चाय ठंडी करके दी जाती है मतलब उसको चाय काफी हद तक कुछ जादे ही पसंद है इंदौर के कमला नहरू प्राणी संग्राले में लाए गई इस बंदर को एक रेस्क्यू के दौरान बचाया गया था करंट लगने से यह गाहल हो गया था रेस्क्यू के बाद जो के स्टाफ ने इसकी खूब देखभाल की और अब यह बंदर उन्हीं के साथ एक दोस्त की तरह रहता है अधरक का स्टाफ पैचानने वाला यह बंदर कुछ खास है आमतोर पर बंदरों को फल खाना बेहत पसंद होता है लेकिन डिया नाम का यह बंदर अधरक के स्टाफ का दिवाना है और अधरक वाली चाही पीना पसंद करता है इंदर से सिद्धार्थ माचिवाल की रिपोर्ट ए टीवी भारत मध्यप्रदेश